आज मैं आप सब मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एकदम क्रिस्पी, टेस्टी, डिलीशियस और साथ ही साथ हेल्दी मार्केट स्टाइल dal pakwan की रेसिपी। आज हम एकदम हेल्दी dal pakwan बनाएंगे, एज हम इसमें कोई भी मैदे का यूज़ बिना किए आज हम गेहूं के आटे से पकवान बनाएंगे। और ये एक कॉम्बो रेसिपी बनने वाली है जिसमें हम खजूर और गुड़ की चटनी बनाएंगे, हरे धनिए इमली की एकदम यूनिक चटनी बनाएंगे, तड़के वाली चने की दाल बनाएंगे जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। आप इस तरीके से इस dal pakwan को खा सकते हैं सर्व करके। और वीडियो के एंड में एक और यूनिक तरीका बताऊंगी, तो एंड तक ज़रूर देखें। चलिए अब हम दाल बना लेते हैं। हाफ बाउल पीली मूंग की दाल और एक बाउल चने की दाल हम ले लेंगे। दोनों को गर्म पानी में दो तीन घंटे मैंने सोक करके रख दिया था। अब इसके पानी को हम अलग कर लेंगे। मूंग की दाल से एक अच्छी सी थिकनेस आ जाएगी हमारी दाल में। अब हम इन दोनों दाल को प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। एक चौथाई टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून तेल ऐड कर देंगे। डेढ़ बाउल मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रही हूँ। दाल डूब जाए उतना पानी ऐड करना है। कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम टू हाई फ्लेम पर चार से पाँच सीटी लगा लेंगे। कुकर अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद हम खोलकर चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं दाल हमारी एकदम परफेक्टली कुक होकर रेडी हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर एक ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ। अब हम इसे अच्छे से मथ लेंगे, यानी कि विस्क कर लेंगे। आप इस तरीके से इस दाल को बनाकर ज़रूर से ट्राई दें, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा। दाल हमारी रेडी है। चलिए अब हम तड़का लगा लेते हैं। कढ़ाई में चार से पाँच टेबलस्पून तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। हाफ टेबलस्पून जीरा ऐड कर देंगे। एक चौथाई टेबलस्पून हींग ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून यहाँ पर मैं मिर्ची का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। दोनों को धीमी फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए भून लेंगे।
एक बारीक चॉप टमाटर ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और टमाटर सॉफ्ट हो जाने तक कुक कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा बिल्कुल पानी ऐड कर रही हूँ जिससे हमारे मसाले जले नहीं। अब सभी मसाले कर लेते हैं। एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई टेबलस्पून हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, हाफ टेबलस्पून आमचूर पाउडर ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर मसालों को भून लेंगे। कुक की हुई दाल ऐड कर देंगे। इस तरीके से दाल आप ज़रूर से बनाकर ट्राई दें, आपको बहुत पसंद आएगा। मिक्स दे देंगे सभी को। अब हम इसे ढक कर दो तीन minute medium to high flame पर अच्छे से कुक कर लेंगे। बीच बीच में चलाते रहें। दाल हमारी कुक होकर रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हमारे हेल्दी, क्रिस्पी एंड टेस्टी गेहूं के आटे के पकवान बना लेते हैं। अब मैं यहाँ पर एक बाउल गेहूं का आटा ले रही हूँ। दो तीन टेबलस्पून हम यहाँ पर सूजी ऐड कर देंगे। इससे पकवान में खस्तापन और एक क्रिस्पीनेस आ जाएगी। हाफ चम्मच हम यहाँ पर अजवाइन को हाथों में क्रश करके ऐड कर देंगे। इससे पकवान का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। मोइन के लिए मैं यहाँ पर तीन से चार टेबलस्पून के करीब तेल ऐड कर रही हूँ। मोइन अच्छे से करें तभी हमारा पकवान एकदम खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से मुट्ठी में बाइंड आ जाना चाहिए, तभी आप समझ सकते हैं कि आपका जो आटा है उसमें अच्छे से मोइन हुआ है। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके एक सेमी थिक सा आटा लगा लेंगे, यानी कि बिल्कुल सॉफ्ट भी नहीं, बिल्कुल कड़क भी नहीं। आप देख सकते हैं आटा हमने लगा लिया है पकवान का। थोड़ा सा तेल अप्लाई कर दे ताकि आटा ड्राई ना पड़े और ढककर आधा घंटा हम इसे रेस्ट दे देंगे। आधा घंटा हो चुका है। अब हम दो तीन मिनट अच्छे से आटे को गूंथेंगे जिससे थोड़ा आटा सॉफ्ट हो जाए। आटा हमारा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इक्वल साइज़ के, मीडियम साइज़ के पेड़े कर, रेडी कर लेंगे पकवान के।
इस तरीके से दबाकर हथेलियों में इवन कर ले। सभी पेड़े रेडी है। तो चलिए अब हम पकवान बेल लेते हैं। इस तरीके से हाथों से प्रेस कर दे। अब हम इसे इवनली पतला पतला बेल लेंगे। इस तरीके से आप पकवान बनाकर ज़रूर से ट्राई दें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। आपको समझ में भी नहीं आएगा कि आप मैदे के पकवान खा रहे हैं, एज ये इतना टेस्टी लगता है। कई लोग मैदा खाना अवॉइड करते हैं, तो आप इस तरीके से हेल्दी पकवान बनाकर खा सकते हैं। आप देख सकते हैं थिकनेस हमें ऐसी ही रखनी है पकवान की। अब हम एक फॉक की मदद से इस तरीके से होल कर देंगे। अब हम इसे तल लेते हैं। तेल को यहाँ पर मैंने मीडियम टेम्परेचर पर गरम कर लिया था। अब हम पकवान को तेल में डाल देंगे। अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर एक साइड इस तरीके से दबाते हुए पकवान को तलेंगे। पकवान को क्रिस्पी होने तक और ब्राउन होने तक तलना है। ये जो पकवान होता है आपने देखा ही होगा, मार्केट में ब्राउन कलर का मिलता है। तो उसी तरीके से हमें थोड़ा इसका कलर जो गोल्डन ब्राउन होता है उससे थोड़ा सा ज़्यादा जो ब्राउन कलर होता है उतने तक ही हमें इसे तलना है। बहुत ज़्यादा डार्क भी ना करें। दूसरी तरफ पलटेंगे और इस तरीके से दबाते हुए इसे दोनों तरफ तल लेंगे। आप देख सकते हैं पकवान एकदम अच्छे से तलकर रेडी हुआ है। सभी को इसी तरीके से तल लेंगे और रेडी कर लेंगे। अब हम हरी धनिया और इमली का एक यूनिक चटनी बना लेते हैं। इमली को अच्छे से धोकर आधे घंटे गर्म पानी में भिगो लेना है। इस तरीके से मसल लेंगे और इसको छान कर इमली का पल्प निकाल लेंगे। एक बाउल हरी धनिया मिक्सर जार में ऐड कर देंगे। हरी मिर्च ऐड कर देंगे। चॉप किए हुए अदरक ऐड कर देंगे। इमली का पल्प ऐड कर देंगे। चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है, तो ज़रूर से ट्राई दें। नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा काला नमक ऐड कर देंगे। अब अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे चटनी को। हरी धनिया और इमली की चटनी हमारी रेडी है। अब हम खजूर गुड़ की चटनी बना लेते हैं। एक बाउल सीडलेस यहाँ पर मैंने खजूर लिया है। इसे अच्छे से दो तीन पानी धो लेंगे और एक तपेली में ऐड कर देंगे। दो तीन बाउल मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रही हूँ।
एक छोटी बाउल गुड़ ऐड कर देंगे। अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर इस तरीके से चलाते हुए जब तक खजूर सॉफ्ट नहीं हो जाते इसे कुक कर लेंगे। खजूर अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। आठ से नौ मिनट लगे हैं इसे सॉफ्ट होने में। अब मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से इसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। आप मिक्सचर जार में भी इसे ब्लेंड कर सकते हैं। अब इसे स्ट्रेन कर लेंगे और इसका पल्प अलग कर लेंगे। थोड़ा सा मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रही हूँ। ये खजूर और गुड़ का चटनी भी बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है। अब हम इसमें ½ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, ½ टेबलस्पून आमचूर पाउडर ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर दें। अब हम इसे चार पाँच मिनट अच्छे से कुक कर लेंगे। हमारी खजूर और गुड़ की चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको जो लास्ट में सर्विंग बताने वाली थी वो बता देती हूँ। ये भी एक यूनिक सर्विंग है। आप इस तरीके से भी dal pakwan को सर्व करके खा सकते हैं। इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे हमारे पकवान के। अब इसके ऊपर दाल पोर कर देंगे, खजूर और गुड़ की चटनी ऐड कर दें, धनिया इमली की चटनी ऐड कर देंगे, कटा हुआ प्याज टमाटर ऊपर से ऐड कर देंगे, चाट मसाला स्प्रिंकल कर देंगे, लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल कर दे, धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। अच्छे से सभी को मिक्स कर देंगे। ये एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इसे खाने का। आप इस तरीके से सर्व करें या फिर जो पहले बताया था, दोनों ही बहुत अच्छे लगते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताएं। I hope आपको ये हेल्दी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.